Hello everyone and a warm welcome to Achievers YouTube channel.
A very good morning guys, as a very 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 happy Sunday. दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। हर संडे की तरह आज भी मैं आपके लिए लेकर आया हूं Weekly Current Affairs, अर्थात इस सप्ताह जो जो बातें हुई है, जो जो महत्वपूर्ण Current Affairs हुए हैं, उसके प्रश्नों का संग्रह, महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह जो आपके आगे आने वाले एग्जाम्स में बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। ठीक है, और दोस्तों यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप लोग लास्ट तक देखिएगा। ओके, आपका संडे से मैं थोड़ा सा समय लूंगा, 20 मिनट के आसपास मैं समय लूंगा, तो आपसे गुजारिश है कि आप अपना 20 मिनट हमें अवश्य देंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं इस बार के Current Affairs को, जिसमें 29 November से 5 December तक का क्वेश्चन है। ओके, और दोस्तों एक बात और, जो हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। ठीक है, शुरू करते हैं। पहले प्रश्न को देखते हैं कि भारत और किस देश ने भारत नागरिक परमाणु ऊर्जा समझौते को अगले 10 वर्षों के लिए बढ़ा दिया है। प्रश्न का मतलब है कि भारत किस देश से नागरिक परमाणु ऊर्जा समझौते पहले कुछ वर्ष किया था और उसको और आगे 10 वर्ष कंटिन्यू किया है। तो अमेरिका, अमेरिका ने 2010 में यह समझौता किया था 10 वर्ष के लिए, 2020 आया, अब इसे 10 वर्ष के लिए और बढ़ाया है, मतलब 2030 तक के लिए। इस समझौते को क्या कहा जाता था? 1 2 3 समझौता भी कहा जाता है। ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। ओके, अब दूसरे प्रश्न को देखेंगे कि किस देश की सरकार को जलवायु आपातकाल की घोषणा पर जल्द ही फैसला करना है। तो न्यूजीलैंड की सरकार को जलवायु आपातकाल की घोषणा पर जल्द ही फैसला करना है, लेकिन अब न्यूज क्या आया है कि न्यूजीलैंड की सरकार ने जलवायु आपातकाल की घोषणा कर दी है। ठीक है, मतलब न्यूजीलैंड में जलवायु आपातकाल लग गया है। देखिए जलवायु आपातकाल अब एक नया तरह का ट्रेंड है, बहुत सारे देश इसको फॉलो कर रहे हैं अपने क्लाइमेट को सही करने के लिए, अपने आसपास पॉल्यूशन को घटाने के लिए ये सब काम किया जाता है। ओके, अगले प्रश्न को देखिए, तीसरे प्रश्न को, कि भारत के विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर इस समय 3 देशों की यात्रा पर है। निम्नलिखित में से कौन सा देश उनकी इस विदेशी यात्रा का हिस्सा नहीं है? तो भारत के विदेश मंत्री कौन है? एस जयशंकर है। ये कुछ दिन पहले, एक दो दिन पहले 3 देश की यात्रा पर थे, जिसमें बहरीन, सेशेल्स और संयुक्त अरब अमीरात है, लेकिन सऊदी अरब नहीं है। तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? सऊदी अरब। ठीक है, बाकी विदेश मंत्री है तो अपना विदेश नीति को सुधारने के लिए ये घूमते रहते हैं। ठीक है, बहुत जरूरी है कि विदेश नीति यदि आपका बढ़िया रहेगा तो आपका अर्थव्यवस्था भी सुधरेगा। ओके, अब चौथे प्रश्न को देखिए कि क्रिकेट में सबसे तेजी से 22,000 रन बनाने वाले पहले बल्लेबाज कौन बने हैं? तो विराट कोहली बने हैं 22,000 रन बनाने वाले पहले बल्लेबाज। ओके, साथ साथ वनडे में 13,000 रन स्पीड बनाने वाले बल्लेबाज भी कौन बने हैं? विराट कोहली ही बने हैं। ओके, विराट कोहली कंटिन्यू है, लेकिन अफसोस कि team India one day series हार गई, लेकिन हमें विश्वास है कि हम टी ट्वेंटी सीरीज अवश्य जीतेंगे। ओके, चौथे प्रश्न को हम लोग देखेंगे कि हाल ही में 30 नवंबर को गुरु नानक देव की जयंती मनाई गई, यह उनकी कौन सी जयंती थी? तो गुरु नानक देव की यह पाँच सौ इक्यावनवीं जयंती थी। ठीक है, पाँच सौ इक्यावनवीं जयंती थी। ओके, याद रखिएगा आप लोग। और गुरु नानक देव कौन थे यह तो आपको पता है, सिखों के गुरु थे, सिखों के बहुत ही बढ़िया गुरु थे। और बाकी गुरु नानक देव के बारे में जब उस समय बहुत ही बढ़िया सलीके से बताया गया था जब इस प्रश्न को कराया गया था। और यदि आप लोग रोजाना Current Affairs को फॉलो नहीं करते हैं तो बहुत गलत करते हैं। प्लीज फॉलो किया कीजिए, आपका ही फायदा होगा। बस आपका पंद्रह मिनट लगेगा रोज का, सुबह सुबह। ओके, पांचवें प्रश्न को देखिए कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विश्व प्रसिद्ध देव दीपावली उत्सव में भाग लिए हैं, यह किस शहर में मनाया जाता है? देखिए, अभी हाल फिलहाल में कार्तिक का पूर्णिमा खत्म हुआ, उसी अवसर पर देव दीपावली उत्सव मनाया जाता है। कहाँ? वाराणसी में। ठीक है, यह विश्व प्रसिद्ध है और मोदी जी इसमें भाग लिए थे। ओके, अब अगले प्रश्न को देखिए कि कैम्ब्रिज डिक्शनरी द्वारा वर्ड ऑफ द ईयर 2020 से किसे नामित किया है? देखिए, अभी कैम्ब्रिज डिक्शनरी का आया है, कुछ दिन बाद ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का आएगा। मतलब बहुत सारे डिक्शनरी, बहुत सारे यूनिवर्सिटी जो अपना डिक्शनरी छापते हैं वो हर साल उसमें word of the year define करते हैं। तो इस बार कैम्ब्रिज डिक्शनरी द्वारा वर्ड ऑफ द ईयर किसे चुना गया है? क्वारंटीन को चुना गया है, क्योंकि क्वारंटीन, सैनिटाइजर ये सब अभी नए वर्ड्स आए हैं 2020 में। नए क्या मतलब पहले भी थे, लेकिन ये सब ज़्यादा प्रचलन में आए हैं। तो जो ज़्यादा ट्रेंडिंग रहता है, इंपॉर्टेंट रहता है, उसे हर साल वर्ड ऑफ द ईयर से नामित किया जाता है। अब अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग कि क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2021 में कौन शीर्ष पर रहा है? तो देखिए, यह एशिया की यूनिवर्सिटी रैंकिंग है। ओके, कौन सी रैंकिंग है? क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग, और इसमें national university of Singapore top पर रहा है। बस इसके बारे में और ज़्यादा कुछ बताना है नहीं, अगले प्रश्न को डायरेक्ट हम लोग देखेंगे। अगला प्रश्न है कि चौथे संयुक्त आर्थिक मंच विश्व शिखर सम्मेलन का उद्घाटन कौन करेंगे? ठीक है, अभी हाल फिलहाल में आर्थिक मंच विश्व शिखर सम्मेलन का उद्घाटन कौन किए हैं? के पलानीस्वामी किए हैं। यदि आप लोगों को पता होगा तो बेहतर होगा, नहीं पता है तो और बेहतर है, अभी आप लोग जान लीजिए। देखिए, अर्थव्यवस्था कैसे ऊपर जाए, कोरोना काल में तो वैसे भी अर्थव्यवस्था की वाट लगी हुई है, तो उसे ऊपर करने के लिए बहुत सारे कार्यक्रम होते रहते हैं, सभी देश मिलकर बहुत सारे सम्मेलन करते रहते हैं। उसी कड़ी में इस चौथा वर्जन था किसका? संयुक्त आर्थिक मंच विश्व शिखर सम्मेलन का। ठीक है, और इसका उद्घाटन कौन किए थे? के पलानीस्वामी किए थे। ओके, अब अगले प्रश्न को हम लोग देखेंगे कि किस शहर के बॉरिंग मेडिकल कॉलेज का नाम अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर रखा गया है? अटल बिहारी वाजपेयी का नाम आप लोगों को अवश्य पता होगा। जी हाँ, आने वाले 25 दिसंबर को उनका जन्मदिन मनाया जाता है। ठीक है, तो बेंगलुरु में एक बोरिंग मेडिकल कॉलेज था, उनका नाम अब अटल बिहारी वाजपेयी के कॉलेज पर रखा गया है। अब इससे मुझे याद आया कि एक जगह कहीं पर जहाँ पर आईएएस की पढ़ाई होती है, वहाँ पर एक विभाग का नाम बदलकर सोनू सूद का विभाग नाम कर दिया गया है, मतलब सोनू सूद के नाम पर कर दिया गया है, जो सोनू सूद के लिए बहुत ही सम्मान की बात है। ठीक है, अब दसवें प्रश्न को हम लोग देखेंगे कि एवियन इन्फ्लुएंजा रोग हाल ही में जापान के किस शहर में एक पोल्ट्री फार्म में खोजा गया था? देखिए, इन्फ्लुएंजा के बारे में बोल रहा है कि जो एवियन इन्फ्लुएंजा था वह किस, जापान के किस शहर के एक पोल्ट्री फार्म में खोजा गया था। ठीक है, अभी इसके और केस मिले होंगे इसलिए इसके बारे में पूछा गया है। तो ह्यूगा में, जापान के एक शहर है ह्यूगा, उधर ही ये खोजा गया था इन्फ्लुएंजा। ओके, देखिए कोई भी वायरस यदि मिलता है ना, कोई भी विषाणु मिलता है वायरस, तो किस जगह पर मिलता है, नाइन्टी परसेंट प्रोबेबिलिटी होता है कि जिस जगह पर वह मिलता है उसी जगह का नाम उसको दे दिया जाता है। अब अगले प्रश्न को देखेंगे कि हाल ही में जारी यूएस एयर क्वालिटी इंडेक्स के अनुसार कौन सा शहर दुनिया का सबसे प्रदूषित शहरों की सूची में सबसे ऊपर है। यूएस एयर क्वालिटी इंडेक्स, ठीक है, इसमें लाहौर, लाहौर को आप लोग जानते हैं, जी हाँ, पाकिस्तान में है, पाकिस्तान का एक शहर है लाहौर, यह सबसे प्रदूषित शहर है। किसके अनुसार? यूएस एयर क्वालिटी इंडेक्स के अनुसार। और लाहौर के बाद ज़्यादा दूर हम भी नहीं हैं, लाहौर वाले बोलते हैं ना दिल्ली दूर नहीं है, तो उसी तरह से देखिए लाहौर फर्स्ट पर है और न्यू दिल्ली किस पर है, सेकेंड पर है, मतलब हम भी ज़्यादा पीछे है नहीं, तर ऊपर है। ओके, बारहवें प्रश्न को देखेंगे कि हॉर्नबिल नामक त्यौहार किस राज्य में एक दिसंबर से दस दिसंबर के बीच मनाया जाएगा। जिस तरह से बिहारियों के लिए, उत्तर प्रदेश वालों के लिए छठ महत्वपूर्ण त्यौहार है, उसी तरह से नागालैंड वालों के लिए हॉर्नबिल बहुत ही इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है। ठीक है, यह एग्जाम में लाखों बार पूछा जा चुका है और आगे करोड़ों बार पूछा जाएगा। ओके, कि हॉर्नबिल फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है, नागालैंड में मनाया जाता है। अब तो ये भी पूछने लगा है कब मनाया जाता है, तो दिसंबर के महीने में मनाया जाता है और मैक्सिमम टाइम इसका होता है एक से दस दिसंबर के बीच ही। और चूंकि इस बार कोरोना वायरस है इसलिए यह वर्चुअली मनाया जाएगा। ओके, बाकी इसमें क्या-क्या होता है आप लोग इसे जानिए। ओके, तेरहवें प्रश्न को हम लोग देखेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा कैटफिश है जिसे नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने प्रतिबंधित कर दिया है। देखिए, फिश को बचाने के लिए कुछ फिश रेयर होते हैं, मिलते नहीं है, उसको बचाने के लिए नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल जो होता है ना, फिश को प्रतिबंधित करता है, या फिर वो मनुष्य के लिए हार्मफुल होता है इसलिए उसे प्रतिबंध कर दिया जाता है। ठीक है, तो अभी हाल फिलहाल में एक मछली मिली है जिसका नाम है थाई मांगुर। ओके, इसे नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने क्या किया है, प्रतिबंधित कर दिया है। ठीक बा, अगले प्रश्न को हम लोग देखते हैं। अगला प्रश्न है कि देखिए, हाँ आप लोग समझ जाइए, यहाँ दिखा हुआ है कि यह स्थानीय पारिस्थितिकी तंत्र और उपभोक्ताओं के स्वास्थ्य को नुकसान पहुंचा रहा था, तो चूंकि यह मनुष्य के लिए खतरनाक था इसलिए इसे बंद कर दिया गया है। ओके, इसे बैन कर दिया गया है। चौदहवें प्रश्न को हम लोग देखेंगे कि किस लघु फिल्म को नाइन्टी थर्ड एकेडमी पुरस्कार में भारत की आधिकारिक प्रविष्टि के तौर पर चुना गया है। तो सेमलेस नामक लघु फिल्म को 93 एकेडमी पुरस्कार मतलब तिरानवे ऑस्कर अवार्ड के लिए भारत की आधिकारिक प्रविष्टि के तौर पर चुना गया है। यदि आपको याद हो तो आप लोग बताइए कौन सा मूवी को, छोड़िए आप लोग बताएंगे नहीं, बहुत कामचोर हो गए हैं आप लोग, मैं ही बताता हूँ। जलीकट्टू मूवी को क्या किया गया है, ऑस्कर के लिए नामित किया गया है, तिरानवे ऑस्कर के लिए। ओके, अगले साल मिलेगा यह।
ठीक है, पंद्रहवें प्रश्न को हम लोग देखेंगे कि किस राज्य ने छोटे जानवरों के लिए अपना पहला इको ब्रिज बनाया है। इको ब्रिज नहीं समझते हैं आप लोग, आप लोग नेशनल पार्क समझते हैं ना कि जानवरों को सेव करने के लिए नेशनल पार्क बनाया जाता है, तो उसी तरह से छोटे-छोटे जानवरों को सेव करने के लिए पहला बार इको ब्रिज बनाया गया है। ठीक है, कहाँ? उत्तराखंड में। उत्तराखंड सरकार ऐसी अनोखी काम करते रहती है। ठीक है, उन्नीसवें प्रश्न को हम लोग देखेंगे। अगला प्रश्न है, भारतीय नौसेना ने किस तारीख को ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल के नेवल वर्जन का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? देखिए, ब्रह्मोस जो मिसाइल है, अपना अपना इंडिजीनियस मिसाइल है ब्रह्मोस, तो उसमें पहले क्या हुआ कि उसे एयर से कैसे छोड़ेंगे उसका सक्सेसफुली टेस्ट किया गया। अब क्या हुआ कि नेवी शिप से कैसे छोड़ेंगे उसका टेस्ट किया गया है। कब? एक दिसंबर को। ओके, याद रखिएगा। अगले प्रश्न को देखेंगे हम लोग कि कोरोना के टीका का उपयोग की अनुमति देने वाला पहला देश कौन बना है? तो इंग्लैंड, ब्रिटेन जिसे आप लोग बोलते हैं, यह कोरोना के टीका का उपयोग की अनुमति देने वाला पहला देश बना है। एक बात और, अभी देखिए टीका आया नहीं है, लेकिन टीका पर राजनीति जारी है। लेकिन ये बात भी अब कंफर्म है कि अगले एक महीने के अंदर टीका आ जाएगा, आपके लिए नहीं, जो फ्रंट वॉरियर्स है उसके लिए। और आपके लिए कब तक आएगा? अप्रैल के महीने तक। ठीक है, अब I hope कि जल्दी सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा। नॉर्मल ही होना चाहिए, क्योंकि कोरोना के, सॉरी कोरोना के नहीं, मास्क के इतने वर्जन आ गए हैं कि देखकर दिमाग छोड़िए। अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है कि हाल ही में बीएसएफ का कौन सा स्थापना दिवस कब मनाया गया? तो हाल ही में बीएसएफ का छप्पनवां स्थापना दिवस मनाया गया। कब मनाया गया? एक दिसंबर को मनाया गया। ओके, बीएसएफ का फुल फॉर्म क्या है? बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, आपको पता होगा। इसका मोटो क्या है पूछ देता है, आप लोग याद रखिएगा, जीवन पर्यंत कर्तव्य। ठीक है, इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है, यह होम मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है और राकेश अस्थाना भी इसके डीजी है। ठीक है, डायरेक्टर जनरल है, महानिदेशक है। ठीक है, अगले प्रश्न को हम लोग देखेंगे कि हाल ही में केंद्रीय आदिवासी मामलों के मंत्री द्वारा शुरू किए गए आदि महोत्सव का केंद्र कौन सा राज्य है? हर बार आदिवासियों के कल्चर को हम लोगों के दिखाने के लिए आदि महोत्सव का कार्यक्रम होता है और उसमें कोई एक राज्य को केंद्रित किया जाता है जिसमें बहुत सारे आदिवासी रहते हैं। जैसे किसी साल छत्तीसगढ़ को केंद्रित कर दिया जाता है, किसी साल झारखंड को केंद्रित किया जाता है, लेकिन इस बार मध्य प्रदेश को सेंटर में लिया गया है। मतलब मध्य प्रदेश के जितने भी जनजाति हैं उनके कल्चर के बारे में, उनके रहन सहन के बारे में, उनके खान पान के बारे में बताया जाता है किसमें? आदि महोत्सव में। ओके, ठीक है, अब आदि महोत्सव का यह तीसरा वर्जन है, इसे 2017 में शुरू किया गया था। ओके, अगले प्रश्न को हम लोग देखें। जी हाँ, thank you. अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस चक्रवात को तमिलनाडु और केरल के से टकराने की आशंका है? तो देखिए, अभी कुछ दिन पहले निवार चक्रवात आया, निवार चक्रवात आया ना, कहाँ? तमिलनाडु पुडुचेरी में। अब देखिए बुरेवी चक्रवात आया है, किधर?
तमिलनाडु और केरल में, मतलब दोनों में तमिलनाडु कॉमन है। ठीक है, आशा था कि चार दिसंबर तक ये टकरा गया, अब बाकी कंफर्म मैं हूं नहीं कि टकराया या नहीं टकराया। ठीक है, अगले प्रश्न को हम लोग देखेंगे कि हाल ही में लोकसभा अध्यक्ष द्वारा किससे लोकसभा का महासचिव नियुक्त किया गया है? तो उत्पल कुमार सिंह को हाल फिलहाल में लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने उन्हें अपना महासचिव नियुक्त किया है, मतलब लोकसभा का महासचिव नियुक्त किया है। ओके, एक बात और, लोकसभा और राज्यसभा, मुझे कुछ याद आ गया इसलिए मैं आपको बता देता हूँ कि लोकसभा और राज्यसभा संयुक्त बैठक करता है, इसके बारे में किस आर्टिकल में दिया हुआ है। देखिए एक ट्रिक आया, मैं बताता हूँ कि देखिए मान लीजिए लोकसभा और राज्यसभा दो सभा है, दोनों में युद्ध हो गया, ठीक है, दोनों में क्या हो गया है, युद्ध हो गया, तो दोनों को एक करने के लिए क्या करते हैं, एक बैठक करते हैं, किस आर्टिकल के तहत, 108 मतलब 108 आर्टिकल के तहत। आपका अगला प्रश्न बहुत ही बेहतरीन है। प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने आठवीं से बारहवीं तक के छात्रों को ऑनलाइन पढ़ाई के लिए मुफ्त टैबलेट देने की घोषणा की है? टैबलेट के बारे में, अरे टैबलेट गोली नहीं, टैबलेट पढ़ने वाला। ओके, तो हरियाणा की सरकार ने यह घोषणा की है कि हम आप लोगों को टैबलेट देंगे, बस आप लोग अच्छे तरह से पढ़ाई करते रहिए। ठीक है, अब अगले प्रश्न को हम लोग देखेंगे कि किस देश की सरकार ने घोषणा की है कि वह लोगों को मुफ्त में कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की तीन करोड़ खुराक प्रदान करेगी। मैंने पहले भी बताया कि अभी आया नहीं वैक्सीन, लेकिन उस पर चालू है क्या राजनीति। तो बांग्लादेश की सरकार ने बोली है, या बांग्लादेश की सरकार के द्वारा यह निर्णय लिया गया है कि जब वैक्सीन आ जाएगा तो हम अपने तीन करोड़ लोगों को फ्री में वैक्सीन देंगे। ठीक है, अगले प्रश्न को देखेंगे कि हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने किसानों के समर्थन में अपना पद्म विभूषण पुरस्कार लौटा दिया है। तो प्रश्न में थोड़ा सा एरर है, पूर्व मुख्यमंत्री होना चाहिए। तो पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री थे, ठीक है, आकाश सिंह बादल उनका नाम था। उन्हें 2015 में पद्म विभूषण मिला था। अब उन्हें उसने लौटाने का निर्णय किया, इन्होंने यह लौटाने का निर्णय किया है। क्यों? क्योंकि अभी आपको पता होगा किसानों का बहुत सारा आंदोलन चल रहा है, ठीक है, इसीलिए। अब अगले प्रश्न को देखेंगे कि गणतंत्र दिवस 2021 में मुख्य अतिथि के रूप में किसे बुलाया गया है। ठीक है, तो गणतंत्र दिवस 2021 में मुख्य अतिथि के रूप में बोरिस जॉनसन को बुलाया गया है। बोरिस जॉनसन कौन है, कहाँ के पीएम है? यहाँ ब्रिटेन के पीएम है। आप लोगों को तो पता है ही। पिछले साल किसे बुलाया गया था? ब्राजील के राष्ट्रपति को बुलाया गया था। वाह, आप लोगों को सब याद है। ओके, तो याद रखिएगा, अभी व्लादिमीर पुतिन वगैरह ये सब नहीं आएंगे। अब अगले प्रश्न को हम लोग देखेंगे कि कौन सा दुनिया का ऐसा पहला देश बन गया है जिसने लैब प्रोड्यूस मीट के बिक्री की अनुमति दे दी है। लैब प्रोड्यूस मीट समझते हैं? जी हाँ, मान लीजिए किसी जानवर की जांच पड़ताल हुई या फिर लैब में, साइंस लैब में उससे कुछ उस पर एक्सपेरिमेंट हुए, उसके बाद जो मीट बच गया उसको फिर बिक्री के लिए बाजार में भेज दिया। तो सिंगापुर ऐसा करने वाला पहला देश बन गया है। देखिए, यदि आपको पता हो तो लैब से छेड़छाड़ करने पर ही है, जब चमगादड़ का कुछ बिका था तब कोरोना वायरस आया था। यह हार्मफुल है, लेकिन यदि बढ़िया तरीके से किया जाए तो ठीक है।
अब अगले प्रश्न को हम लोग देखेंगे कि हाल ही में आई एक रिपोर्ट के अनुसार दुनिया का सबसे बड़ा चावल निर्यातक देश कौन बना है? तो चावल निर्यातक देश दुनिया का सबसे बड़ा कौन है? भारत है। ओके, और आयातक कौन है? चीन है, याद रखिएगा। अगले प्रश्न को हम लोग देखेंगे कि भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा रेपो रेट कितनी प्रतिशत निर्धारित की गई है? रेपो रेट क्या है, कैसे, ये सब बताया गया था आपको। रेपो रेट वह दर है जिस दर पर आरबीआई बैंकों को उधार कर्ज देता है, ठीक है। तो रेपो रेट चार परसेंट है और एक होता है रिवर्स रेपो रेट जिससे हमेशा कम रहता है। तो अभी रिवर्स रेपो रेट कितना है? Three point three five percent है, ठीक है। अगला प्रश्न जो कल ही हुआ था कि हाल ही में गृह मंत्रालय ने राष्ट्रीय पुलिस स्टेशन की रैंकिंग जारी की है, कौन सा राज्य इसमें शीर्ष पर रहा है? कौन सा राज्य का पुलिस स्टेशन इसमें शीर्ष पर रहा है? तो मणिपुर का पुलिस स्टेशन इसमें शीर्ष पर रहा है। पुलिस स्टेशन का नाम भी आपको मैंने कल बताया था, फिर से आज बता रहा हूँ, नोंगपोक सिकमई पुलिस स्टेशन, ठीक है। अब अगले प्रश्न को हम लोग देखें, देखते हैं। अगला प्रश्न है कि किस राज्य ने 2030 तक एड्स को खत्म करने का लक्ष्य निर्धारित किया है? एड्स दिवस मनाया गया कब? एक दिसंबर को। तो उसी पर शपथ लिया मध्य प्रदेश की सरकार ने कि हम अपने राज्य से 2030 तक एड्स को खत्म कर देंगे। आप लोग थोड़ा सा एड्स के बारे में बताइए, इसके फुल फॉर्म के बता, बारे में बताइए, यह कैसे होता है, ज़्यादातर किसे होता है, इसके बारे में बताइए, ठीक है। तो चलिए शुरू हो जाइए, हम अगले प्रश्न को देखेंगे। अगला प्रश्न हो चुका है, उसके अगले प्रश्न को हम लोग देखेंगे कि हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री जफरुल्लाह जमाली का निधन हो गया है? तो पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री जफरुल्लाह जमाली का निधन हो गया है। यह एक साल कुछ महीने रहे। यह इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि यह बलूचिस्तान से प्रधानमंत्री बनने वाले पहले प्रधानमंत्री थे, ठीक है। अगले प्रश्न को हम लोग देखते हैं कि हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सैंड आर्ट फेस्टिवल का नौवां एडिशन कहाँ शुरू किया गया है? तो ओडिशा में, बीच वाले एरिया में किया जाएगा। तो ओडिशा में चूंकि आंध्र प्रदेश भी ऑप्शन में था, इसलिए आप याद रखने में आपको दिक्कत होगी, लेकिन याद रखिएगा ओडिशा में सैंड आर्ट फेस्टिवल का नौवां एडिशन, साथ ही साथ कोणार्क फेस्टिवल का इकतीसवां एडिशन शुरू किया गया है, ठीक है। अब अगले प्रश्न को हम लोग देखेंगे कि हाल ही में भारतीय मूल के किस अमेरिका बालिका को टाइम्स मैगजीन ने Times kid of the year चुना है? तो गीतांजलि राव को Times kid of the year से नामित किया है किसने? टाइम्स मैगजीन ने। और क्या, अगले प्रश्न को हम लोग देखेंगे जो प्रोबेबली आज का अंतिम प्रश्न होगा। प्रश्न है कि हाल ही में किस कंपनी के मालिक श्री धर्मपाल गुलाटी का निधन हो गया है? जी हाँ, एमडीएच के मालिक श्री धर्मपाल गुलाटी का निधन हो गया है। आप लोग एमडीएच के बारे में जरूर जानते होंगे, इसके मसाले को जरूर खाए होंगे, यह अपने मसाले के लिए फेमस था। जी हाँ, असली मसाले सच सच M D H, M D H. इनसे आपको क्या सीख मिलता है धर्मपाल गुलाटी से कि यदि आप अपना खुद का बिजनेस चला रहे हैं तो आपको अपने बिजनेस को प्रमोट करने के लिए सेलिब्रिटी को ही हायर करने की ज़रूरत है नहीं, आप खुद भी टीवी पर आके इसे पूरा कर सकते हैं अपने सपनों को, ठीक है। तो rest in peace Dharmpal ji. Okay दोस्तों, तो आप लोग अपना कीमती वक्त हमारे लिए दिए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को कमेंट कीजिए जो प्रश्न आपसे ऊपर पूछा गया है, ठीक है। मिलता हूँ आपसे अगले वीक, अगले वीकली रिवाइंड में। अपना ख्याल रखिएगा, घर पर रहिएगा। जय हिंद, शिवम साइनिंग ऑफ।